नमस्कार दोस्तों, आप सबों का स्वागत है बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा के लिए गणित का बहुत ही महत्वपूर्ण ऑब्जेक्टिव प्रश्न। दोस्तों बिल्कुल इसी तरह आपको बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा में गणित में ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, तो आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, बिल्कुल ऐसा ही हूबहू मिलेगा। तो आप आइए प्रश्न को समझते हैं और आप याद रखिए, अच्छे से समझिए, क्योंकि बिल्कुल ऐसे ही आपको बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा गणित में ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे, जो कि 50 नंबर का होता है और यह अंक बढ़ाने के लिए ऑब्जेक्टिव आपको मदद करेगा। तो देखिए प्रश्न है, माध्यिका का तीन गुना और माध्य के दुगुने का अंतर कहलाता है। माध्यिका का तीन गुना और माध्य के दुगुने का अंतर कहलाता है। आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, बहुलक कहलाता है। याद रखिएगा, माध्यिका का तीन गुना और माध्य के दुगुने का अंतर कहलाता है, क्या कहलाता है? बहुलक कहलाता है। अगला प्रश्न देखिए, अब प्रश्न है पाँच तीन सात छः चार दो एक की माध्यिका है। तो दोस्तों माध्यिका निकालने का सबसे नियम अच्छा क्या है कि आप इनको सीरियली बैठा दीजिए। जैसे सबसे पहले आपका क्या आएगा, एक आएगा, उसके बाद फिर क्या आएगा, दो आएगा, उसके बाद फिर क्या आएगा, तीन आएगा, उसके बाद क्या आएगा, चार आएगा, फिर पाँच आएगा, फिर छः आएगा, फिर आपका सात आएगा। और संख्या है गिन लेते हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात संख्या था। अब क्या करना है इसमें आपको कि इधर से जोड़ा लगा करके आपको कटाना, जैसे इधर तीन, तीन अंक इधर छोड़ दिए, तीन अंक इधर छोड़ दिए, यानी कि एक इधर से एक इधर से, एक इधर से एक इधर से, एक इधर से एक इधर से, जो बीच में बच गया दोस्तों वही आपका क्या हो गया, माध्यिका हो गया। तो आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा, चार। दो नंबर का उत्तर क्या हो जाएगा, चार आंसर है। अगर आपको मन में डाउट आ गया कि दो गो बच जाएगा तो क्या करेंगे, तो दो गो बचेगा तो दोनों को जोड़ के भाग दे देंगे, वैसा ही प्रश्न मिलेगा। आगे चलते हैं, तो इस प्रश्न को आप अच्छे से समझ गए होंगे। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक नहीं है। निम्नलिखित में कौन केंद्रीय प्रवृत्ति के मापक नहीं है? तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल सही है, विचलन। अगला प्रश्न है, प्रश्न है दो तीन जीरो तीन दो छः का बहुलक क्या होगा, यानी बहुलक होगा। तो आप सभी जानते हैं कि बहुलक मतलब कि जो बहुत बड़ा आए उसे बहुलक कहते हैं। जैसे कि हम एक सवाल दे रहे हैं चार तीन दो तीन दो तीन चार सात आठ तीन, तो इसमें सबसे ज़्यादा बार क्या है? तो देख रहे हैं कि एक तीन यहाँ है, एक तीन यहाँ है, एक तीन यहाँ है, एक तीन यहाँ है, यानी कि एक दो तीन चार बार तीन है, और कहीं है नहीं। तो जैसे कि चार के बार है, एक बार है, दो कितना बार है, एक दो, दो बार है, और तीन चार, चार कितना दो बार था। तो इसमें सबसे अधिक बार क्या है, जैसे एक बार यहाँ तीन था, एक बार यहाँ तीन था, एक बार यहाँ तीन था, सबसे अधिक क्या है तीन। तो इस प्रश्न का उत्तर जो होगा आपका बहुलक तीन हो जाएगा। लेकिन यहाँ प्रश्न में देखिए आपको कि अगर तीन देख रहे हैं तो दो गो है, दो भी दो गो है, तो सबसे अधिक कैसे निकालेंगे? बहुलक जो बार बार होगा क्या होगा, तो जो हमको जो ये बराबर संख्या दो है और तीन, ये दो दो बार आया है, तो इन दोनों को जोड़ के दो से भाग दे देंगे, यानी कि कितना हो जाएगा तीन दो पाँच, पाँच में दो से भाग दे दीजिएगा तो यानी कि कितना हो जाएगा तब दो दूना चार, अब बच गया कितना इधर एक, तो दशमलव दे दिया उधर दस हो गया, पाँच दूनी दस, यानी कि आपका कितना बहुलक आ गया, कितना आ गया two point five. Two point five कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी में, तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न देखिए, तीन चार जीरो तीन चार पाँच का बहुलक होगा। तो दोस्तों इसमें देख रहे हैं आप वैसे ही प्रश्न जैसे कि अभी तुरंत बनाए हैं, चार भी दो बार है और तीन बार भी, तीन जो है कि ये भी दो बार है, तो इसको भी वही करेंगे, तीन प्लस कितना है चार, चार को जोड़ देंगे और दो से भाग दे देंगे तो कितना हो जाएगा, चार तीन सात में दो से भाग दीजिएगा तो तीन दूना छः बच गया एक, तो दशमलव दे देंगे तो वहाँ कितना हो जाएगा दस हो जाएगा, पाँच दूनी दस यानी कि साढ़े तीन हो जाएगा। साढ़े तीन आपका कहाँ है, ऑप्शन नंबर डी सही है, आपका ये बहुलक हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, ये प्रश्न क्या पूछ रहा है इसमें, माध्यिका पूछ रहा है, दो पाँच आठ तीन आठ का माध्यिका क्या होगा। तो क्या करेंगे, सीरियली बैठाएंगे, तो सबसे छोटा क्या है आपका तीन है, तो तीन लिख लिए। इससे बड़ा क्या जाएगा, नहीं सबसे छोटा आपका दो है तो दो आगे रख दिए हैं क्योंकि सीरियली लिखना है, तो दो तीन, उसके बाद चार नहीं है तो डायरेक्ट पाँच है तो पाँच लिख देते हैं। उसके बाद छः नहीं है तो छः नहीं है तो फिर क्या करेंगे, डायरेक्ट आठ है तो आठ लिख देंगे, फिर आठ लिख देंगे। तो बस वही नियम, इधर से एगो काटना है, इधर से एगो काटना है, एगो इधर से काटना है, एगो इधर से काटना है, जो बीच में बच गया वही क्या हो गया आपका माध्यिका हो गया। तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी, बिल्कुल सही है, पाँच माध्यिका हो जाएगा। तो आप अच्छे से समझ गए होंगे, माध्यिका जब भी पूछेगा तो क्या करिएगा, सीरियली नंबर बैठाइएगा, ना कि सबसे छोटका को पकड़िएगा और उसके बाद बड़का, फिर उसके बाद बड़का, फिर उसके बाद बड़का, जैसे कि हम बैठाए यहाँ पे और काट दिए। तो आपका ऑप्शन नंबर सी पाँच बचा बीच में, अगर दो को बच जाता है, जैसे ये दोनों बच जाता तो क्या करेंगे, दोनों को जोड़ के दो से भाग दे देंगे। चलते अगले प्रश्न की ओर। देखिए अब प्रश्न है कि रूट टू है एक, तो रूट टू है एक क्या, देखिए जो जो रूट के अंदर में जैसे चार है, अगर पूछेगा रूट चार क्या है तो रूट चार से यानी कि वर्गमूल आपका इसको तोड़िएगा तो दो गुना दो, यानी कि ये क्या हो रहा है, जोड़ा लग रहा है। तो जोड़ा क्यों लगाता है, क्योंकि ये वर्गमूल है, यहाँ दो छुपा रहता है, आपको यहाँ पे तीन भी दे सकता है, नाइन्थ क्लास में पढ़े होंगे तो तीन देगा तो तीन जोड़ा लगना चाहिए, लेकिन इसमें कुछ नहीं है तो क्या है दो, यानी कि वर्गमूल निकलेगा आपका, घनमूल नहीं वर्गमूल निकलेगा। तो जैसे दो गुना दो हो गया तो आपका दो बाहर हो गया, जब बाहर हो गया तो ये प्राकृतिक संख्या हो गया, और जब प्राकृतिक संख्या हो गया तो वो परिमेय संख्या हो गया, क्योंकि नहीं कुछ तो नीचे एक रहता ही रहता है। तो ये आप समझ गए क्या परिमेय संख्या, परिमेय संख्या क्या होता है, पी बटे क्यू होता है। तो आपका ये रूट टू है, तो रूट टू आपका बाहर नहीं निकलेगा, इसलिए क्या हो जाएगा ओ परिमेय संख्या, ऑप्शन नंबर सी सही है, ओ परिमेय संख्या हो जाएगा। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मोसो, यानी मोसो यानी क्या एच सी एफ, और लोसो रहता तो एल सी एम। तो प्रश्न को आप समझ गए होंगे, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्या का मोसो हमेशा क्या होगा, एक होगा। अब अभाज्य संख्या क्या होता है, जैसे कि ग्यारह हो गया और आपका कितना हो गया, ग्यारह हो गया, तेरह हो गया, तो ये सभी अभाज्य संख्या है। सत्रह हो गया, ये सभी अभाज्य संख्या है। अभाज्य संख्या क्या होता है, जो कि अपने से और एक से कटे उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। तो आप समझ गए, दो या दो से अधिक अभाज्य संख्याओं का मोसो क्या होगा, हमेशा एक होगा। ऑप्शन नंबर ए सही है। अगला प्रश्न है, पाई है एक, पाई है एक, तो पाई है एक, पाई का मान आप जानवे करते हैं, क्या जानते हैं, बाईस बटे सात होता है। लेकिन ये आपका दशमलव में जाता है तोड़ने के बाद, तो आपका इसका मान ही रख दिया गया है कि पाई जब भी आए तो पाई होता है एक अपरिमेय संख्या होता है। क्या होता है? अपरिमेय संख्या होता है पाई, याद रखिएगा। पाई एक क्या है? अपरिमेय संख्या है। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न है दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या हो सकती है? दो परिमेय संख्या है और उन दोनों के बीच में कितनी परिमेय संख्या हो सकती है, तो अनंत होगा। ऑप्शन नंबर आपका डी बिल्कुल सही है, अनंत होता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न आपका वन दशमलव बासठ एक है, तो ऑप्शन दिया गया है परिमेय संख्या है, वो परिमेय संख्या है, एक पूर्ण संख्या है, या इनमें से कोई नहीं। तो इसको जब हम हटाएंगे तो क्या हो जाएगा, एक सौ बासठ बटे एक सौ हो जाएगा। तो ये क्या आ गया, पी बटे क्यू के रूप में आ गया, तो ये परिमेय संख्या है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, परिमेय संख्या है। अगला प्रश्न है आपका, निम्नलिखित में से कौन अभाज्य संख्या है? तो अभी तुरंत आपको बताए थे कि अभाज्य संख्या क्या होता है, जो एक से कटे और अपने आप से कटे और किसी से नहीं कटे उसे अभाज्य संख्या कहते हैं। आठ तो आपका दो से कटेगा, चार से कटेगा, एक से कटेगा, आठ से तो कटवे करेगा। तो ये आपका दो से भी कट रहा है, यानी कि अधिक से कट रहा है, तो ये आपका अभाज्य संख्या नहीं होगा। नौ भी देखिए एक से कटेगा, नौ से कटेगा, तीन से कटेगा, ये भी नहीं होगा। ग्यारह जो है आपका सिर्फ एक और ग्यारह से ही कटेगा, अपना से कटने की तो बात ही अलग है, लेकिन यहाँ पे एक से कटेगा तो पंद्रह, फिर देखिए पाँच से कटेगा, तीन से कटेगा, तीन से कटेगा, फिर पाँच से कटेगा, तो आपका पंद्रह भी अभाज्य संख्या नहीं होगा। तो अभाज्य संख्या क्या होगा, ग्यारह, क्योंकि ये एक से और ग्यारह से यानी कि एक से और अपने से कटेगा, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न है निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है? तो परिमेय संख्या आप सभी जानते हैं, जो P बटे Q के रूप में रहे उसे परिमेय संख्या कहते हैं। तो चार ऑप्शन दिया गया है, तो अगर हम ऑप्शन ए को रख रहे हैं तो इसका मान कितना निकल जाएगा, उनचास का वर्गमूल क्या होगा, सात, और बटे है तो बटे दे दीजिए। चौंसठ का वर्गमूल क्या होगा, आठ। चलिए ये तो P बटे Q के रूप में आ गया। अब इसका देखते हैं, इक्यासी का क्या होगा, नौ, बटे इक्यानवे, इक्यानवे तो नहीं निकलेगा तो ये रूट अंडर इक्यानवे ही रह जाएगा, तो ये परिमेय संख्या नहीं होगा। देखिए यहाँ पर भी ये इक्यानवे का वर्गमूल निकलेगा ही नहीं, और इनमें से कुछ नहीं दिया गया है। तो आपका प्रश्न पूछा गया था कि परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या आपका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, क्योंकि यह रूट से बाहर निकल रहा है, क्योंकि इसका हो जाएगा आपका सात और नीचे आठ हो जाएगा, इसलिए ये परिमेय संख्या है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। यही प्रश्न में पूछ रहा है कि निम्न में कौन परिमेय संख्या है, तो परिमेय संख्या इसमें ही पूछ रहा है। तो आप देख रहे हैं कि इसका उनचास का तो सात होगा और एक सौ एक का तो नहीं निकलेगा, इकतीस भी नहीं निकलेगा, ये भी नहीं होगा आपका, इक्यासी का नौ होगा, इक्यानवे तो नहीं आएगा। यहाँ देखिए अभी तो जस्ट बनावे किए हैं, इसका सात हो जाएगा, नीचे में आठ हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। ये आपका परिमेय संख्या ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, क्योंकि इसका वर्गमूल दोनों का निकल रहा है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन संख्या अपरिमेय है। अब क्या पूछ दिया गया है अपरिमेय है, तो ऑप्शन नंबर ए लेते हैं। इसका अगर छत्तीस का वर्गमूल निकालेंगे कितना हो जाएगा, छः, फिर बटे है तो बटे दे दिया, चौंसठ का आठ हो जाएगा। चलिए ठीक है, और एक का वर्गमूल तो एक ही होता है तो एक हो गया, बटे है और नीचे में इक्यासी है तो नौ हो जाएगा। चलिए ये भी परिमेय संख्या हो गया। ये तीन तो इसको तो नहीं निकाल सकते हैं, ये देखिए ऊपर में नौ है तो ऊपर में नौ ही रहेगा, नीचे में उनचास है तो सात हो जाएगा, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है। यह अपरिमेय संख्या है और बाकी ये सभी परिमेय संख्या है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही आपका अपरिमेय संख्या हो जाएगा, क्योंकि यह रूट से बाहर नहीं निकल रहा है। अगला प्रश्न देखिए, निम्न में कौन अभाज्य संख्या है। तो निम्न में कौन अभाज्य संख्या है, तो ये तो सेम प्रश्न है, तो ऑप्शन नंबर जस्ट ऐसा बताइए किए थे कि ग्यारह हो जाएगा अभाज्य संख्या है। अगला प्रश्न देखिए, इनमें कौन सी संख्या अपरिमेय है। इनमें कौन सी संख्या अपरिमेय है, तो अपरिमेय तो इसका क्या हो जाएगा, तीन निकल जाएगा, तो नीचे एक रेवे करता है, आप सभी जानवे करते हैं। ये बीस, तो बीस का तभी नहीं, हाँ इसका कितना निकल जाएगा, पाँच निकल जाएगा, इसका कितना निकल जाएगा, सात निकल जाएगा। तो आपका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है, अपरिमेय संख्या है रूट अंडर बीस। चलते हैं अगले प्रश्न की।
प्रश्न आप देख रहे हैं जीरो दशमलव छः पर रेकरिंग को परिमेय संख्या के रूप में क्या होगा। तो परिमेय संख्या आप जानते हैं कि P बटे Q होता है। तो देखिए जब किसी संख्या पर से रेकरिंग को हटाया जाता है तो क्या होता है, उतना ही नीचे नौ आता है। तो मेरे पास जो प्रश्न है, प्रश्न पे एक ही संख्या पर एक रिकरिंग है, तो यानी कि छः पर रिकरिंग है और इस रिकरिंग को हटा देंगे तो नीचे क्या हो जाएगा, नौ आ जाएगा। अब देखिए तो इस तरह का आने के बाद हम लोग क्या कर सकते हैं, इसे कटा सकते हैं। तो तीन तिया नौ और तीन दूनी छः, तो आपका कितना आ गया दो बटे तीन। दो बटे तीन कहाँ है, ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही हो जाएगा। ऐसे और ही प्रश्न है, आप आगे समझिए। देखिए अब यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जीरो दशमलव ये पैंतालीस के पैंतालीस पर क्या है, रिकरिंग है के बराबर है, तो जीरो दशमलव पैंतालीस पर रिकरिंग के बराबर है, तो आपका ऑप्शन इधर दिया गया है। तो देखिए इस ऑप्शन में से सही कौन सा होगा आपको बनाना है। तो देखिए जितना संख्या पर रिकरिंग है उतना संख्या क्या करेंगे, उतना ही नौ नीचे लिखेंगे। तो कितना संख्या पर रिकरिंग है, रिकरिंग है दो संख्या पे, तो यानी कि ऊपर में हम पैंतालीस लिख लेंगे और नीचे क्या आ जाएगा, नौ आ जाएगा। अब देखिए इसे हम लोग क्या कर सकते हैं, कटा सकते हैं, तो ये कट जाएगा और नौ बार में, यानी कि नौ पचे पैंतालीस और ग्यारह नमा निन्यानवे, ग्यारह बार में, यानी कि आपका आ गया पाँच बटे ग्यारह, पाँच बटे ग्यारह। देखिए जितना संख्या पर रिकरिंग रहता है, दो संख्या पर रिकरिंग है तो दो गो नौ आएगा नीचे, अगर तीन संख्या पर रिकरिंग है तो तीन नौ आएगा, और जिस संख्या पर रिकरिंग नहीं है उतना जीरो आएगा और वह संख्या ऊपर में टोटल में से घट जाएगा। तो हम आगे देखेंगे, तो इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर चार, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा इस प्रश्न का उत्तर पाँच बटे ग्यारह। तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब देखिए प्रश्न आप देख रहे हैं जीरो दशमलव चार और सात पे रिकरिंग है, तो यहाँ हम लोग क्या करेंगे, टोटल उतारेंगे। तो रिकरिंग कितना है, सात पे है, तो यानी कि एक नौ होगा और एक क्या हो जाएगा, जिस पे नहीं है उसका जीरो हो जाएगा, और जिस पे नहीं है वह क्या होगा, माइनस हो जाएगा चार इसमें। तो देखिए इस तरह का बनाएंगे, जिस संख्या पर रिकरिंग रहेगा, ठीक है, जितना संख्या पर रिकरिंग रहेगा उतना नौ लिखेंगे, और जितना संख्या पर रिकरिंग नहीं रहेगा उतना जीरो लिखेंगे, और जितना संख्या पे रिकरिंग नहीं रहेगा उसे माइनस भी टोटल संख्या में करेंगे। तो देखिए आप देख रहे हैं कि चार सात पे पावर, पावर यानी कि रिकरिंग था, तो रिकरिंग सात पे था तो एक नौ लिख दिए, और एक चार पे रिकरिंग नहीं था तो क्या कर दिए, जीरो लिख दिए, और उसी को फिर माइनस कर दिए टोटल संख्या में। तो सैंतालीस में चार घटा देंगे तो कितना हो जाएगा आपका तैतालीस, तैतालीस हो जाएगा, सात घटेगा तो। अब देखिए उसमें अब नब्बे, तो ये कटेगा नहीं, तो तैतालीस बटे नब्बे आपका आंसर जो हो जाएगा तैंतालीस बटे नब्बे, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है। देखिए सैंतालीस है, सैंतालीस पे रिकरिंग हमको सात पे दिया था, तो उसका जिस पे रिकरिंग है उतना नौ बैठेगा नीचे, तो नौ बैठा दिया, जिस पे रिकरिंग नहीं है उसको क्या करेंगे, जीरो बैठा देंगे और घटा देंगे उसमें, तो चार घट जाएगा, तो कितना बच जाएगा आपका इधर, यानी कि तैतालीस बटे नब्बे, तैतालीस बटे नब्बे ऑप्शन नंबर ए था। चलते अगले प्रश्न की ओर। अब देखिए प्रश्न को अच्छे से पढ़िए और समझिए। प्रश्न कराए संख्या जीरो दशमलव दो पर रिकरिंग को पी बटे क्यू के रूप में, जहां पी क्यू पूर्णांक है, क्यू नॉट इक्वल जीरो लिखा जा सकता है। तो देखिए बिल्कुल सोचना नहीं, जैसे अभी तक बनाए वैसे बनाएंगे। तो किस पे रिकरिंग, जैसे एक संख्या हमको दिया है, इस लिख, लिख लेते हैं एक बार इधर, बत्तीस पे नहीं तो दो पे रिकरिंग है, तो जितना पे रिकरिंग है उतना नो लिखेंगे, यानी कि हम टोटल संख्या उतार लेंगे। बत्तीस, बत्तीस लिख लिए, और चलिए फिर से एक बार लिख लेते हैं यहाँ पे, यानी कि जीरो जीरो दशमलव बत्तीस पे, बत्तीस पे रिकरिंग नहीं है, दो पे रिकरिंग है, तो हम यहाँ पे टोटल संख्या लिखेंगे तीन दो। रिकरिंग कितना संख्या पे है, एक संख्या पे, तो एगो नौ उतरेगा। और कितना संख्या पे रिकरिंग नहीं है, एक संख्या पे रिकरिंग नहीं है, तो एक जीरो आएगा। और जिस संख्या पे रिकरिंग नहीं है वो क्या हो जाएगा, टोटल में से माइनस हो जाएगा तीन, तीन क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा उसमें से। तो अब आपका कितना आ जाएगा, ऊपर में कितना बच जाएगा उनतीस, और नीचे कितना आ जाएगा आपका नब्बे, उनतीस नब्बे कटेगा नहीं, तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, उनतीस बटे नब्बे। समझ गए होंगे, एक बार फिर से बता देते हैं। देखिए टोटल संख्या मेरे पास बत्तीस था, बत्तीस में से दो पे रिकरिंग है, तो यानी कि एक संख्या पे रिकरिंग है, तो एगो नौ, एगो नौ नीचे में हो गया, एक नौ नीचे में हो गया। उसके बाद एक संख्या पे नहीं है तो एक संख्या के बदले जीरो हो जाएगा, और जिस संख्या पर नहीं है उसे क्या करेंगे, यहाँ पे माइनस कर देंगे ऊपर में। तो अब हम बत्तीस में तीन घटा कितना हो जाएगा, उनतीस बच जाएगा, और नीचे नब्बे, तो उनतीस बटे नब्बे आपका ऑप्शन नंबर बी सही है। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब देखिए इस प्रश्न में क्या करा है, निम्नलिखित में कौन सी संख्या परिमेय संख्या है, अपरिमेय संख्या है। निम्नलिखित में कौन सी संख्या अपरिमेय संख्या है, तो अपरिमेय संख्या जानते हैं जो कि रूट के अंदर रह जाए उसे अपरिमेय संख्या कहेंगे, और जो रूट से बाहर हो जाएगा उसे परिमेय संख्या कहेंगे। यानी कि जैसे एक लिखे हैं तो यह भी एक परिमेय संख्या है, क्योंकि इसके नीचे ना कुछ तो एक छुपा रहता है। कोई भी पूर्णांक संख्या जो है वह परिमेय संख्या होता है। तो देखिए यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, तो यहाँ देख रहे हैं कि ये रूट के अंदर जो है छत्तीस है, छत्तीस का बाहर हो जाएगा छः, और रूट के नीचे है इसका बाहर हो जाएगा कितना हो जाएगा आठ। तो ये मेरा परिमेय संख्या हो गया। ये मेरा बाहर नहीं कुछ आने वाला है तो इसको अभी हटा लेते हैं। यहाँ भी देखिए माइनस नौ है ऊपर में, नीचे में भी आपका सात आ जाएगा, ये भी बाहर आ जाएगा, ये भी बाहर आएगा, तीन बटे नौ आ जाएगा, यानी कि तीन और इक्यासी का नौ आ जाएगा, यानी कि मेरा ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। यह अपरिमेय संख्या है। रूट थ्री क्या है, अपरिमेय संख्या है, root three, option number B सही है। अगला प्रश्न देखिए, देखिए हम सभी जानबे करते हैं कि पाई क्या होता है, एक अपरिमेय संख्या है। तो यहाँ क्या दिया गया है, निम्नलिखित में कौन परिमेय संख्या है। अब क्या परिमेय संख्या पूछा गया है, तो ये अपरिमेय संख्या है, ये भी अपरिमेय संख्या है, और यहाँ मेरा क्या जाएगा परिमेय संख्या, यानी कि चार निकल जाएगा सोलह का, और पाँच पच्चीस का क्या निकल जाएगा पाँच, और यहाँ भी नहीं हो जाएगा। तो मेरा ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही है, क्योंकि रूट कितना है सोलह बटे पच्चीस है, तो सोलह का मान चार निकल जाएगा और पच्चीस का मान पाँच निकल जाएगा, चार बटे पाँच। तो ऑप्शन नंबर सी मेरा बिल्कुल सही है, ये परिमेय संख्या है ऑप्शन नंबर सी। अगले बढ़ आगे बढ़ते हैं, आगे देखिए निम्नलिखित में कौन अपरिमेय संख्या है। अपरिमेय संख्या क्या है, तो अपरिमेय संख्या इसमें कौन सा हो जाएगा, देखिए इसका रूट चार है, तो रूट चार का मान कितना निकल जाएगा, इसका दो निकल जाएगा, इसका नहीं निकलेगा। और ये अपरिमेय, ये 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 भी परिमेय संख्या है, ये आपका परिमेय संख्या हो गया, ये आपका परिमेय संख्या हो गया, ये परिमेय संख्या हो गया। रूट पाँच क्या है, अपरिमेय संख्या है। रूट पाँच क्या है, अपरिमेय संख्या, क्योंकि ये बाहर नहीं निकलेगा, ये अपरिमेय संख्या हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर बी सही है। और बाकी बाद इधर सभी परिमेय संख्या है, क्योंकि इसके बाहर हो जाएगा दो, और ये तो तीन है, ये है नहीं कुछ इसके नीचे एक है, और ये तो परिमेय संख्या है। ये परिमेय संख्या आप लोग सभी जानते हैं पी बटे क्यू। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अब देखिए यहाँ पे क्या हो जाएगा आपका, र, मतलब रूट अंडर दस गुना रूट अंडर पंद्रह बराबर है। तो देखिए इसमें क्या करेंगे, इसे आप तोड़ दीजिए, यानी कि इसको गुना करेंगे पाँच दूनी दस, ये भी हो जाएगा। अब पंद्रह को तोड़, क्योंकि इसमें एक जैसा क्यों लिखें, दोनों को दोनों रूट एक ही जैसा है इसलिए हम लिख दिए। तो अब यहाँ पे लिखेंगे हम क्या लिख देंगे, गुना तीन गुना पाँच, तो यह पंद्रह हो जाएगा। अब देखिए इसमें दो छुपा रहता है, तो हम दो को क्या करेंगे, बाहर निकाल लेंगे जोड़ा लगा करके, एक ये पाँच और एक ये पाँच, तो ये दोनों बाहर हो जाएगा, तो पाँच बाहर हो गया। अब रूट में रूट अंदर क्या आ जाएगा तीन, यानी कि ये तीन और दो, तो तीन दोनों छः, तो रू पाँच रूट सिक्स, पाँच root six, option number A सही है, पाँच रूट सिक्स हो जाएगा इसका। चलते अगले प्रश्न की ओर। प्रश्न देखिए कह रहा है सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन है, तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या होता है आपका दो, ऑप्शन नंबर सी सही है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या दो होता है, ऑप्शन नंबर सी सही है। अगला प्रश्न देखिए, अब देखिए इस प्रश्न को पढ़े, और उत्तर दीजिए। क्या रहा है? आंकड़े सात जीरो चार तेरह का माध्य क्या होगा? तो माध्य बराबर जानते हैं आंकड़ों का कुल योग बटे आंकड़ों की कुल संख्या। तो देखिए सबको कुल योग मतलब सब संख्या को जोड़ देंगे, सभी संख्या को जोड़ देंगे तो तेरह सात कितना हो गया, तेरह सात बीस और चौबीस, और चौबीस प्लस जीरो कितना हो जाएगा, चौबीस हो जाएगा। यानी कि टोटल कुल संख्या आ गया चौबीस और संख्या कितना है, एक दो तीन चार संख्या है, तो जितना संख्या उससे भाग दे देंगे। माध्य बराबर होता है कुल आंकड़ों का योग बटे कुल संख्या। तो संख्या क्या गो है, एक दो तीन चार संख्या है, तो चार संख्या लिख दिया और ऊपर का सभी को जोड़ दिया, चौबीस हो गया। तो ये कर देगा छः चौंगे चौबीस, यानी कि छह बार में। तो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। माध्य कितना आ जाएगा इसका, छः।
तो दोस्तों आज यहीं तक आपने देखें कि जो भी प्रश्न बताएं, अगर आपको कहीं दिक्कत होता है समझने में तो कमेंट करें। और यहाँ पर आपको सभी विषय का ऑब्जेक्टिव जो कि VVI है और हर साल पूछे जाते हैं, बिल्कुल वैसा ही प्रश्न बताया जाएगा जो कि आप बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा में अधिक से अधिक अंक ला सकते हैं। तो जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं कल। और हाँ दोस्तों, अगर आप अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों में शेयर जरूर करें। तो फिर से एक बार जय हिंद, जय भारत।